जै स्री राम, जै हन्मान, ओम स्री हनुमन ते नमा, संकट से रच्छा करो, हे महावीर हन्मान, संकट मोचन किर्पानिधान, जै हन्मान, जै जै हन्मान, निश्चे प्रेम प्रतीते, विने करें सर्मान, तेहीं के कारत सकल सुब, सिद्ध करें हन्मान, हन्मान जी आपको अगे साली बनाए संकट से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकट मोचन किर्पानिधान जय हन्मान जय जय हन्मान आज 20 अप्रेल विरस्पति बार का देन साल का पहला सुर्जगरहन सुबह 7 बचकर 4 मिनट से 12 बचकर 29 मिनट तक विसकंब योग एक बचकर 1 मिनट तक उसके बाद पृतियोग का उदय अस्वनी नच्छतर में केतू के प्रभाव में वैसाक मा किस पच अमवस्याति थी को लगने वाला सुर्जगरहन बड़ा भ्यंकर सुर्जगरहन है आप इसमें साभधानी रखें सुर्जगरहन के नियम का पालन करें नहीं तो राभू के तू आपको बड़क कस्ट देगा लेकिन सुर्जगरहन के दिन 5 सुभ योग भी बन रहे हैं अगर आप थोड़ा संयम रखेंगे थोड़े गरहन के नियमों का पालन करेंगे तब आपके जीवन में सुर्जगरहन के बाद जवरदस्त लाब होने वाला है क्योंकि सुर्जगरहन के दिन सरवाज सिद्धी पृती योग जैसा सुभ योग भी बन रहा है बुद्ध और राहू की युक्ती भी हो रही है जो आपके लिए बेहद ही सुभ है सुर्जगरहन के बाद सुभ योग में आपकी जीवन में बड़ा लाब मिलेगा मान सम्मान बढ़ेगा करियर में उनती, नौकरी में अच्छे उसर कारोबार में अच्छा धन आपकी जीवन में खुसाली और सुभागे का सुख भी प्राप्त होगा लेकिन सुर्जगरहन के समय अगर सुर्जगरहन के नियम का पालन नहीं करेंगे तो यही राभू और केतू आपकी जीवन में बड़ा कस्ट आपको दे देंगे आज ये केतू और सुक्र का परभाव है राभू की इचाया बिरस्पती और सनी की दिष्टी है आज का दिन चार चरण में बैतीत होगा परतम चरण का स्वामी मंगल है दुत्य चरण का स्वामी सुक्रेप पिरत्य चरण का स्वामी बुद्ध है चतुर चरण का स्वामी चंद्रमा है जिस समय सुर्ज गहन होगा उस समय बुद्ध सुर्ज राभू और चंद्रमा एक साथ गोचर करेंगे और केतू अपनी सक्तम दिरिष्टी से राभू पर अपनी दिरिष्टी डालेंगे आज अस्वनी नचत्र है केतू बड़ा बलवान होकर गोचर कर रहा है और केतू के कारण ही आपकी स्थिती भी मजबूत होगी आत्मिश्वास भी बढ़ेगा केतू आपकी जीवन में बड़ी उप्लवधी लेकर आएगा आपकी जीवन में धन्स वाभागी का योग बनेगा तो ग्रहों के नियम का पालन करें आज का ग्रहन बड़ा भिहंकर ग्रहन है अगर आप नियम का पालन करेंगे तो निश्चित ही आपकी जीवन में बड़ी तरक्की की प्राप्ती होगी भय और संकर से मुक्ती देने वाला सनी विरस्पती की दृष्टी मंगल सुक्रे और सनी बहुत सुभलाब दायक है सुकी भग्य साली आज का दिन आपके लिए सुभग इसाली साबित होगा जो खुसखबरी देगा तरक्की का उसर देगा रिष्टों में प्यार देगा परिसानी को कम करेगा संपत्ती उनती सुक के लिए समय अत्यन सुभ है आज का दिन राभुकाल एक बचकर अंठावन मिनर से तीन बचकर पैंटीस मिनर राभुकाल के दोरान किसी भी सुभ्ताम का स्री गनिस ना करे दच्छिन दिशा की तरफ से दिन की सुरवात न करे आपके लिए लख्की कलर पिंक होगा लख्की नमर से विर होगा बुद्ध से धन्य स्वर्ज मिलेगा मंगल से उत्तम फल सुक्र आपकी जीवन में सुख देगा तो केतु जीवन में उपलब्धी लेकर आएगा विरस्पती से धन आपकी जीवन में चंद्रमा से भाग्य बेतर स्थिती लाप सुख सावभाग्य का योग बन रहा है गरहन का समय 7 बचकर 4 मिनर से 12 बचकर 29 मिनर गरहन के नियम का पालन करें गरहन के समय भगवान के नाम का जाप करें ब्रह्म मूरत सुबह 4 बच कर 23 मिनट, सर्वा सिद्धी ओक 5 बच कर 51 मिनट, आपके लिए सुब होगा, जबकि अभिजीत मूरत 11 बच कर 54 मिनट, ग्रहन से प्रभावित होगा, और विजय मूरत 2 बच कर 30 मिनट, उपलब्धी बरा होगा, अमरित काल साम 4 बच कर 11 मिनट, भगी का सुख मिलेगा, आपके लिए तरकी, लाप के आउसर मिलेंगे, तो हन्मान जी का दरसन करें, हन्मान जी की पूजा करें, जैसरी राम, चैह हन्मान